Hi bye lovelies, welcome back to my YouTube channel. Hope you all are doing great. So आज ही हमारी मेकअप डे का क्लास नाइन। ऑलरेडी मेरे चैनल पे काफ़ी सारी मेकअप क्लासेस से वीडियो अपलोडेड हैं, तो in case you are interested तो आप मेरी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, उसमें आपको सारी क्लासेस इन डिटेल मिल जाएंगी। एंड now it's day nine और डे नाइन का हमारा टॉपिक होने जा रहा है eyebrow tutorial. तो आज मैं आपको सिखाऊंगी eyebrow से रिलेटेड कुछ छोटी मोटी चीज़ें, तो आप वीडियो के एंड तक बनी रहिएगा क्योंकि वीडियो के एंड में आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स जानने को मिलेंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। But if you are new here please take a moment and subscribe my channel, also hit the bell icon. Now let's start this video. Eyebrows बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप होता है eyebrow को पहचानना। आप अपने क्लाइंट की eyebrows को काफ़ी अच्छे से देख लो, जिससे कि आपको उनका शेप पता चल जाए। जैसे कि काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के eyebrow शेप होते हैं, किसी की स्ट्रेट होती है, किसी की कर्व में आती है और किसी की सॉफ्ट आर्च में आती है, किसी की हाई आर्च। इस तरीके से काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की eyebrow शेप्स होती हैं, जिसके अकॉर्डिंगली हमें उसे फिल आउट करना होता है और उसके बाद ही हमारा मेकअप काफ़ी इन्हांस होकर दिखता है। तो इस तरीके से काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शेप्स होते हैं। तो पहले आपने अगर अपने क्लाइंट की eyebrow शेप पहचान ली, उसके बाद आता है सेकंड नंबर पे कि आपकी क्लाइंट की जो eyebrow है उसका ग्रोथ कितना है। आपको ग्रोथ को पहचानना है। अगर किसी की ग्रोथ काफ़ी कम है तो उसे आप आपको काफ़ी ठीक ठाक सी फिलिंग करनी है। जैसे कि मेरे यहाँ पे ग्रोथ आपको दिख रही होगी ज़्यादा है, लाइक मेरी eyebrows नेचुरली काफ़ी अच्छी है तो इसलिए मेरे पे काफ़ी कम टचअप होगा। मेरी जो eyebrow का शेप है वो तो हम ऐसे ही रखेंगे, उसे फिल बहुत कम क्वांटिटी में हम करेंगे। तो इस तरीके से आपको इस चीज़ को थोड़ा सा बैलेंस करके चलना होता है। और आपने देखा होगा काफ़ी लोगों के eyebrows ज़्यादा होती नहीं है, उसे हमें अच्छे से फिल करना पड़ता है। जैसे कि आप यूज़ कर सकते हो एक इस टाइप की eyebrow किट का, और भी काफ़ी सारी eyebrows किट जो भी आपके पास हो आप उसे यूज़ करना। तो इन eyebrow किट्स में आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले आ जाता है हमारा वैक्स। इस वैक्स की हेल्प किसी की eyebrow टेढ़ी मेढ़ी है तो उसे आप थोड़ा सा वैक्स की हेल्प से स्टिक कर सकते हो, उसके बाद आप फिल कर सकते हो। फिर उसके बाद हाईलाइट भी है, जिससे कि आप अपनी ब्रॉ बोन को हाईलाइट कर सकते हो, इसलिए इसमें इस टाइप का हाईलाइटर देते हैं। Then उसके बाद आता है यहाँ पाउडर ब्राउन शेप, जो एकदम डार्क ब्राउन होता है ना उस टाइप का, क्योंकि जो हमारी eyebrow होती है अगर आप उसे लाइट ब्राउन कलर से फिल कर दोगे तो वो बहुत अलग दिखेगी। उसके बाद आ जाता है हमारा ये ब्लैक कलर। ब्लैक कलर हम उन पे यूज़ करते हैं जिनकी eyebrows ऑलरेडी ज़्यादा ब्लैक होती हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें मिल जाता है दो टाइप का एक टूल, बट मैं इसे यूज़ नहीं करती हूँ, मेरे पास ऑलरेडी दो ब्रशेज़ हैं जिनका मैं यूज़ करती हूँ। सो ये तो होगी प्रोडक्ट की बात। अब हम eyebrow को फिल करने के लिए किन ब्रशेस का यूज़ करते हैं मैं वो आपको बताऊँगी। सो, इस टाइप के दो ब्रशेस आपको चाहिए होते हैं जब भी आप किसी की भी eyebrow fill कर रहे हो। एक होता है हमारा स्पूली, इससे हम अपनी eyebrows को इस तरीके से कोम करते हैं, तो इस तरीके से आपकी eyebrow काफ़ी हद तक शेप में आ जाती है। और उसके साथ ही यहाँ पे इस टाइप का एक ब्रश दिया गया है, पर मैं इस ब्रश को यूज़ नहीं करती, स्मॉल है, यूज़ करने में बहुत दिक्कत देता है, तो इसलिए मैं इस टाइप के ब्रश का यूज़ करती हूँ। ये जो ब्रश है ना, आप कह सकते हो इसे काफ़ी ज़्यादा ये चौड़ा है, तो इस वजह से यूज़ करने में काफ़ी ईजी होता है।
एक बार में इस तरीके से eyebrow पे आप चला दोगे ना तो आपकी eyebrow एक बार में फिल हो जाएगी। इस टाइप का जो ब्रश है ना, इससे मुझे बार बार लेके लगाना पड़ता है, तो इससे काफ़ी टाइम वेस्ट होता है। इस बेटर कि आप इस टाइप का ब्रश लो जिससे कि आपका टाइम सेव हो। सो ये होते हैं हमारे दो ब्रशेस और ये हमारा प्रोडक्ट। तो अभी मैं आपको इसे यूज़ करके दिखाती हूँ अपनी eyebrow. eyebrows को फिल करने से पहले आपको देखना होता है कि eyebrow आपकी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, यानी कि ये एरिया आपको अच्छे से देखना है कि इस एरिया पे आपकी कितनी ग्रोथ है और यहाँ पे आपको फिलिंग की नीड है कि नहीं। और हमेशा जब भी आप eyebrows फिल कर रहे हो तो पीछे के साइड से eyebrows को फिल करना। पीछे के साइड पे अपनी ज़्यादा नीड होती है, तो you know जो भी तुम आगे से इतना फिल कर देते हो इतना फेक लगता है, देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इससे अच्छा है कि आप हमेशा पीछे से स्टार्ट करो और पीछे के साइड पे आप ये एरिया पहले देखो कि ये आपकी कौन सी आर्च आ जाती है। जस्ट लाइक मेरा ये आ जाता है कर्व में, यहाँ पर आपको कोई भी शेप नहीं दिख रहा होगा, ये बस जस्ट इस तरीके की एक लाइन है। और इस साइड पे अगर आप मेरे देखोगे तो ये एक टाइप का आर्च बना हुआ है, किसे बोलते हैं हम सॉफ्ट आर्च। तो ये कुछ है मेरी eyebrow का शेप। सबसे पहले हमें स्पूली की हेल्प, आपने इसे कोम कर लिया। कोम करने के बाद अगर आपको लग रहा है कि आपकी eyebrow स्टिक नहीं है तो आप क्या करो, इसको लो और स्पूली में इस तरीके से लेके जब आप देखो कि इसमें प्रोडक्ट आ गया है तो आप इसकी हेल्प से इसको स्टिक कर दो। आपने देखा होगा हॉलीवुड में जब लोग मेकअप करते हैं तो वो लोग वैक्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिससे वो लोग eyebrows को थोड़ा सा उठा के बना पाए और इस तरीके से उनकी eyebrows काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से आप अपनी eyebrows को स्टिक कर सकते हो। फिर उसके बाद हमें देखना है कि मेरी eyebrow का जो कलर है वो क्या है। जस्ट लाइक मेरी eyebrow का कलर है ब्लैक, तो ब्लैक कलर है मेरी eyebrow का, तो मैं इस पर फिल करूँगी हल्का सा ब्लैक और हल्का सा ब्राउन, इन दोनों का मिक्सचर, क्योंकि हम प्रॉपर ब्लैक कलर भी अपनी eyebrow पे नहीं फिल कर सकते हैं, नहीं तो फिर वो बहुत ज़्यादा फेक लगेगा। तो इसे थोड़ा सा नेचुरल दिखाने के लिए मैं इसमें यूज़ करूँगी। इन दोनों का मिक्सचर लिया। अब हमको एंड्स को देखना है कि एंड्स हमारी कहाँ तक है। जस्ट लाइक आप देखो कि मेरी एंड्स इस एरिया को टच कर, तो मैं स्टार्ट करूँगी सबसे पहले इस एरिया से, यहाँ से स्टार्ट करूँगी मैं, क्योंकि ये एरिया पे अगर आपका प्रोडक्ट लग जाता है ना तो वो फिर हटाने में ईजी होता है, इसलिए आप हमेशा यहाँ से स्टार्ट किया, इस एरिया पे लगाया और इसको लगाते हुए मैं पीछे के साइड आऊंगी। यहाँ पे रखना है और यहाँ से यहाँ तक लेके आना है इस तरीके से आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, ब्रश में कोई भी प्रोडक्ट नहीं लेना है। अगर आप प्रोडक्ट लोगे तो आपकी eyebrow आगे से फेक हो जाएगी, लाइक उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट फिल हो जाएगा। ऑलरेडी इस ब्रश में काफ़ी सारा प्रोडक्ट है तो हम इसको ही यूज़ करेंगे। और अब इसको मैं आगे की साइड लेती हुई आऊँगी लाइक this, ठीक है। अब आप देखो कि ये एरिया यहाँ तक हमारा फिल हो चुका है। अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे स्पूली की हेल्प से मैं इसे बस कोम कर दूँ। स्पूली लेना है और उसकी हेल्प से इस तरीके से आपको कोम कर देना है। बहुत नेचुरली लगेगी eyebrow आप। तो ये हो गई है हमारी eyebrow फिल।
ये तो हमने नीचे के साइड फिल कर दिया, अब हमें फिल करना है अपर साइड पे। तो अगेन हम थोड़ा सा प्रोडक्ट लेकर और इसको मैं यहाँ से फिल करना स्टार्ट करूँ। ये हमने लिया और ये इस तरीके से करना है आपको। इसमें भी हमें आगे तक नहीं आना है। जब आप देखो कि आप यहाँ पे आ गए हो, आप स्टॉप कर दो। स्पूली की हेल्प से आप इसको शेप में कर दो। जो प्रोडक्ट यहाँ पे लगा है ना, वो उठ के अपने आप ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो इस तरीके से आपकी eyebrow काफ़ी नेचुरली फिल हो जाएगी। अब आप देख सकते हो दोनों के बीच में डिफरेंस कैसा है। ये eyebrow आपको ज़्यादा शेप में दिख रही होगी, ज़्यादा अच्छे से इन्हांस होकर दिख रही होगी और ये eyebrow का शेप आपको नेचुरल दिख। तो इस टाइप से होती है हमारी eyebrows की फिल। और अगर आपके क्लाइंट की eyebrows बिल्कुल भी नहीं है तो आपको उन्हें पहले शेप देना होता है। आपने कोई भी प्रोडक्ट लिया है और हमेशा आप पाउडर प्रोडक्ट का यूज़ कर, क्रीम प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा फेक कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से आप अपनी eyebrow शेप बना सकते हो। इस टाइप का आप शेप बनाना और उसके बाद आप इसे इस तरीके से फिल करना, इसको इस तरीके से आप फिल करना। लाइक ब्रशेस को जब आप चलाना ना तो ऊपर की तरफ चलाना, इस तरीके से लेयर्स बनाने हैं एक तरीके से। कुछ इस टाइप से आप शेप बना सकते हो। बाकी किसी की अगर बिल्कुल भी नहीं है तो आप उस पर ज़्यादा कुछ मत करो, जस्ट जितनी भी आप दिख रही होगी eyebrow आप बस उसको फिल करना। ज़्यादा कुछ अगर आप करोगे तो वो बहुत ज़्यादा फेक लगेगी और फिर आपका मेकअप ख़राब लगेगा। तो उससे अच्छा है कि आप इस टाइप का शेप देना और शेप देने के बाद आप उस कंसीलर लगा देना उसके आसपास। जब आप कंसीलर लगा दोगे तो ये जो एरिया होगा ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इन्हांस हो पाएगा। तो इससे पता चलेगा आपने eyebrows की फिलिंग कितनी अच्छी तरीके से की। तो इस तरीके से होती हैं डिफरेंट टाइप की eyebrows टेक्निक्स जो आपको जाननी होती है, जिससे कि आप अपना मेकअप काफ़ी अच्छे से कर सकते और आप भी इस टाइप का प्यारा सा शेप बना सको अपने क्लाइंट के फेस पे। तो मैं होप करती हूँ आपको ये क्लास समझ आई होगी और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगती है तो please like my video, also subscribe to my channel. अब मैं आपसे मिलती हूँ हमारी मेकअप क्लास 10 में। So wait for the class 10। Thank you so much for watching this video.